नमस्कार दोस्तों आज किस वीडियो में हम foot pain के बारे में बात करेंगे हमारे तलवे में इस तरफ काफी दर्द हो जाता है और इसके बहुत सरे रीजन होते हैं और इसके बार में बात करेंगे लेकिन हम फोकस करेंगे इसके लिए क्या की एक्सरसाइजे से जिससे आपको इससे रिलीफ मिल सके तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तो आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल में नए है तो जरू सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब करने के साथ बगल में बैल आइकन उसको भी प्रेस कर ले ताकि नए वीडियो की नूटिफिक्स आपको मिलते रहेंगे कि जे बहूं करते हैं नुटिफिक्सल जरू जब वहांस तरह चोटे चोटी मास्पिस्या उत जिसमें अकडना जाता है इसे हमें इसे स्ट्रेच करना बहुत ज़रूरी है तो बहुत सिंपल है उसको च्प्रेक करने के लिए आप इस पोजीशन में आप बैढ जाएएंगे यह देखिए, इस पैर का मुझे स्टेच करना है तो मैंने इसको दूसरे पैर के जांग के उपर में रख दिया है, उसकी बाद फिर मैं इसको इस तरह से पकड़ूँगा, आप मेरा पोजिशन देखिए, मेरा रिष्ट लगबग मेरे टूस क्या सबस रहेगा, फिर मैं इसको इस तरह से पकड़ूँगा और फिर इसे इस तरह से खीचूँगा, यह देखिए, तो मुझे यहाँ पर एक स्ट्रेच फिल हो रहा है, ठीक है, तो इस पोजिशन को कम से कम आपको 30 सेकेंड या फिर एक मिनिट तक इसको होल्ड करके रखना है, फिर आप रिलाक्स छोड़ इस तरह से आप एक सेसन में तीन से चार बार, पाँच बार आप करेंगे, तो आपको इसमें काफी रिलीफ होगा, इसके बाद आता है actual exercises, इसे हम strengthening exercise बोलेंगे, जिससे आपके foot के आसपास के mass patient में strengthening होगा और थोड़ा सा मजबूती आएगा, तो friends, actually यह foot pain होता किया है, foot pain क कि बहुत सरे reason है, लेकिन सबसे common reason है plantar fasciitis, जिसमें हमारे AD में यहाँ पे दर्द start होता है, और यहाँ पे plantar fascia होता है, जो की stiff हो जाता है, जिसके कारण हमें यह pain होता है, एक दूसरा कारण है flat foot, तो flat foot को भी manage करना जरूरी है, flat foot के हुझे से भी कई बार हमें अपने foot में pain होता है, तो flat foot के लिए क्या करेंगे, हमें assume modifications थोड़ा बहुत करना है, उसके बारे में हम इस video के आखरी में चर्चा करेंगे, तो चलिए हम exercises पे focus करते हैं, तो जो सबसे पल exercise है, उसमें आप दोनों पैरों को, foot को इस तरह से बगल में रख लेंगे, फिर आप इसको इस त इक ठो तॉलिया को बिचा देंगे, मैं आपको करके दिखाता हूँ, तो मान लिजे मैंने इस तॉलिया को इस तरह से बिचाया है, फिर मैं इसे इस तरह से collect करने की कोसिस करूंगा, ये देखिया, मैं इसे अपनी तरफ इसे collect कर रहा हूँ, तो इसको आप जब तक करें यहाँ पे AD से जोड लिया हूँ और अपने foot को बीच में यहाँ पे एक एंगल बना दिया हूँ ठीक है फिर मैं इसको इस तरह से scoop करूँगा यह देखिये इस तरह से scoop करूँगा ठीक है इससे भी AD में जेते भी छोटे-छोटे मास्क पे सिया है उसका strengthening exercise होगा ठीक है उसके फिर बैठे बैठे फिर मैं यह वाल exercise करूँगा यह देखिये heel off अपने heel को उठाना है इस तरह से इससे जितना हो सके करें इसका कोई गिंती नहीं जितना भी exercise है उसको कम से कम minimum आपको 20 से 25 बर करना है लेकिन जितना ज्यादा करेंगे उतना अच्छा है यह देखिये ठीक ह उसके बाद फिर यह वाला ठीक है इसे भी जितना हो सके उतना करें लेकिन कम से कम आप इसे 20 से 25 बर आप जरूर करें कुछ exercises आपको खड़े हो के करना है आप इस तरह से table के सामने खड़े हो जाए अगर आप बुजूर्ग अदमी है तो आपको table को पकड़ना जरूरी है कह आप imbalance होके ना गिर जाए तो इस तरह से आप खड़े हो जाएंगे और उसके बाद फिर अप मेरे पास तो यह कौच है मैंने कौच को पकड़ लिया फिर अप इस तरह से अपने हील को उठाएंगे यह देखिए 15 से 20 बर आप exercise में करें अगर मैं इसको पैर को और थोड़ा स उसके बाद अगला एक्सरसाइज है वो एक तरह से सेल्फ मसाज एक्सरसाइज है जिसमें आपको एक टेनिस बोल का इस्तमाल करना है और फिर टेनिस बोल को आप इस तरह से अपने फुट की तरह नीचे इस तरह से रगड़ेंगे ठीक है जहां जहां दर्द हो रहा है वहा ठीक है इसे जितना हो सके उतना आप करें इसका भी कोई लिमिट नहीं है आप एक सेसन में लेकिन कम से हम पांच मिनट दो से पांच मिनट तक आप जरूर करेंगे ठीक है ये सब एक्सरसाइज के बाद आपको मैं आपको रेकमेंड गोना है कि आप आप शुबह-सुबह आसपास में कहीं पर घर के अबालू अगर जमा है तो वहाँ पर बालू में आप लंगे पांच लेंगे जितना हो सके 10 मिनट, 15 मिनट, आधा घंटा लंगे पां बालू में चलिए जिससे आपका अगर फ्लैट फुट है तो flat foot में भी correction होगा, साथ-साथ में आपका foot pain भी इससे दिरे-दिरे इससे आपका दूर हो जाएगा और उसके बाद फिर अगर आपका flat foot है तो मैं आपको बाद आ रहा था, shoe modification तो juta के अंदर में actually एक हमारे foot में यहाँ पे देखे एक arch होता है, medial arch जो कि flat foot में यह arch collapse हो जाता है, और यह foot पुझे दर से flat हो जाता है, तो जब अब आप जूता पहनेंगे तो उसके अंदर में medial longitudinal arch support आता है, जिसका link अगर आप खरीदना चाहते हैं तो मैं description में देदूँगा, वहाँ आप जाके आप खरीद सकते हैं उस medial longitudinal arch support को आप अगर आप जूते में रखेंगे और उसको regularly अगर आप उसको पहन करके अपना duty करेंगे या फिर आपका अपना profession को practice करेंगे तो धीरे धीरे आपका दर्द में भी फैदा होगा और साथ साथ में आपका flat food का जो समस्या है उसमें भी आपका काफी मदद मिलेगा इसके साथ साथ आप दिन भर का काम गरके जब आप घर आते हैं तो आप daily घर आनिक पहुंचने के बाद पाओं को अपने दोनों पाओं को गरम पाणी में डुबोए और उसको एक relax करने के छोड़ दे गरम पानी का सेख से काफी आपको आराम होगा अगर आपस में थोड़ा सा नमक भी डाल देते हैं तो उससे ज्यादा उसका असर और ज्यादा बढ़ जाएगा इसके साथ साथ आप TENS, TENS, Transcutaneous Electrical Nerve Stimulation का भी इस्तमाल कर सकते हैं इसके उपर मैं अगला वीडियो में लाओंगा इसको कैसे इस्तमाल करते हैं उससे भी आपको काफी रिलीफ होगा लेकिन exercises बहुत जरूरी है जितना भी मैंने लाश्ट में जो टिप्स बताया हूँ एक्सरसाइज की कॉंबिनिशन में होगा आप उस टिप्स के जरीए आप रहेंगे किल गरम पानी का सेख देंगे तो इससे काम नहीं बनेगा आपको एक्सरसाइज के उपर फोकस रखना है वील्फ फोбы्स बताया हूँ तो उम्मिद करते हैं आपको ये वीडियो लगाओगा और अगर आपको ये वीडियो लगाया तो इसे जरूर लाइक करें और ये शेर यापने दोस्तों के साथ और पहली बार अगर आप हमारे चैनल में आये हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं तो इससे जरूर सब्सक्राइब कर लें क्योंकि ऐसे ही helpful वीडियो में लगते रहता हूँ Thank you for watching, bye-bye